नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत ही जल्दी तैयार होने वाला कुट्टू का हलवा जो आप व्रत में खा सकते हैं। तो इसको बनाना बहुत आसान है। इसको बनाने के लिए आप एक कढ़ाई ले लीजिए। कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी डाल दीजिए। देसी घी ना हो तो आप रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने देसी घी लिया है और देसी घी डाल दिया है। आधी कटोरी हमने यहाँ पर कुट्टू का आटा लिया है। कुट्टू के आटे को हम बहुत अच्छी तरीके से भून लेंगे देसी घी में। तो जब तक ये भुनेगा हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। जब ये पक जाएगा तो इससे तेल निकलना शुरू हो जाएगा, यानी कि जो घी हमने डाला है ये खूब अच्छे से बाहर निकलना शुरू हो जाएगा। तभी हम इसको पहचान लेंगे कि ये कुट्टू का आटा हमारा पक चुका है। तो अभी हम इसको लगातार चला चला कर भूनते जाएंगे, बिल्कुल इसको छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये चिपक जाएगा तो इससे आपके हलवे का पूरा टेस्ट ख़राब हो जाएगा। इसलिए इसको लगातार चलाते जाएंगे। दो से तीन मिनट में आप देखेंगे कि इससे घी निकलना शुरू हो जाएगा और जब घी निकलना शुरू हो जाए तो आप समझ लीजिए कि आपका कुट्टू का आटा पक चुका है। तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ घी निकलना शुरू हो चुका है। तो ये हमारा कुट्टू का आटा पूरी तरह से पक चुका है और अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पर हम दो चम्मच चीनी डालेंगे। आप चाहें तो इस हलवे को गुड़ से भी बना सकते हैं, गुड़ से भी ये बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। लेकिन यहाँ पर हमने चीनी का यूज़ किया है तो हमने दो चम्मच चीनी डाल दी है और इसी को हम चलाएंगे और चलाते हुए ही हम पानी डाल देंगे। इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी आप डाल दीजिए। मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी ऐड किया है। पानी आप थोड़ा थोड़ा करके ही डालिएगा। ये नॉर्मल पानी का इस्तेमाल हमने किया है, बिल्कुल भी गर्म पानी हमने नहीं डाला है। तो हम नॉर्मल पानी ले लेंगे और डेढ़ गिलास पानी डालेंगे। धीरे धीरे पानी डालते जाएंगे और इसको हम लगातार चलाते जाएंगे। ये हलवा जब हमारा पकने लगेगा तो ये कढ़ाई छोड़ने लगेगा। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये हलवा हमारा कढ़ाई छोड़ने लगा है और इसी तरह से ये हलवा बहुत जल्दी बन जाता है। इसको बनाना बहुत आसान है। तो आप लोग देख सकते हैं कि हलवा हमारा पूरी तरह से बनकर तैयार है और अब हम इसको किसी प्लेट में निकाल लेंगे। और आप चाहें तो इसमें प्लेट में नीचे घी लगा दें या रिफाइंड ऑयल लगा दें या कुछ भी ना लगाएं, तब भी ये आसानी से जम जाएगा। हमने यहाँ पर कुछ नहीं लगाया है प्लेट में, इसको ऐसे ही हम फैला लेंगे। अभी ये हलवा हमारा गर्म है और इसको हम थोड़ा-थोड़ा आराम आराम से हाथों से सेट कर लेंगे। और सेट होने के बाद अगर आपके पास कोई भी ड्राई फ्रूट वगैरह हो जो भी आपको पसंद है तो आप इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पर हमने बादाम का यूज़ किया है तो हम यहाँ थोड़े से बादाम लगा देंगे ऊपर से। तो आप लोग देख सकते हैं कितना है टेस्टी हलवा और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो गया है। आप इसको व्रत में खा सकते हैं बहुत आसानी से, क्योंकि ये फलाहार है, फलों से बनता है। तो आप चाहें तो इसकी पीसेस भी बना सकते हैं या इसको ऐसे भी खा सकते हैं। आप लोग देखिए इसकी पीस भी बनकर बहुत अच्छी सी तैयार हो जाती हैं, बिल्कुल परेशानी नहीं होती कोई इसमें। ये बहुत जल्दी जम जाता है, सेट हो जाता है और आप इसको मिठाई की जो पीसेस होती हैं उसी आकार में भी काट सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ये सारे जितना भी हमारा हलवा था हमने इसको कट कर लिया है, इसके पीस बना लिए हैं। आप भी इसी तरह से बना सकते हैं। आप भी खाइए, सबको खिलाइए। रेसिपी हमारी कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।